किताबें, बातें और मुलाकातें। कि किताबें, बातें और मुलाकातें, इनकी तो बात ही कुछ और है। लेकिन अब इस जमाने में इंटरनेट मनोरंजन का नया दौर है। मनोरंजन यानी इंटरटेनमेंट, जिसके हमेशा से अलग अलग मीडियम रहे हैं, जिनमें किताबें, नुक्कड़ नाटक, थिएटर, सिनेमा आदि शामिल रहे। और अब 21वीं सदी में खास तौर पर कोविड 19 पेंडेमिक के बाद एंटरटेनमेंट का एक बहुत बड़ा मीडियम बन चुके हैं OTT platforms. नमस्कार, मैं gaurav dubey एक बार फिर आपके सामने उपस्थित हूं JMC capsule entertain your knowledge में। आज JMC capsule में हम जानेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अलग अलग OTT platforms के बारे में। आज की वीडियो में कुल 8 OTT platforms हैं, जिनमें Netflix, Amazon Prime Video, Disney plus Hotstar, MX Player, Alt Balaji, Sony Liv, Zee five और voot select शामिल हैं। इन प्लेटफॉर्म्स को जानने से पहले जानते हैं ओटीटी के बारे में। ओटीटी का फुल फॉर्म होता है over the top. OTT platforms का मतलब होता है ऐसे प्लेटफॉर्म जो टेलीविजन और फिल्म कंटेंट को इंटरनेट सर्विस के जरिए इंडिविजुअल कस्टमर तक उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक प्रोवाइड करें। बेसिकली OTT platform एप्लीकेशन के फॉर्म में होते हैं जो अलग अलग कंपनीज के होते हैं, जिस पर वीडियो फॉर्म में पेड या फ्री कंटेंट होता है। आज की वीडियो में पहला OTT platform है Netflix. Netflix जो अमेरिका की एक प्रोडक्शन कंपनी है, इसकी शुरुआत स्कॉट्स वैली कैलिफोर्निया से 29 अगस्त 1997 को हुई। इसके फाउंडर रीड हेस्टिंग और मार्क रैंडोल्फ थे। इंडिया में इस प्लेटफॉर्म की शुरुआत 2016 की जनवरी से हुई, जहां Netflix के इस वक्त लगभग 5 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। बात करें Netflix के पॉपुलर इंडियन कंटेंट की, तो इसमें sacred games, Delhi crime, Kota factory, little things जैसी webseries शामिल हैं। Netflix के बाद जानते हैं अमेजॉन Prime video को। अमेजॉन Prime video इस OTT platform की वर्ल्ड वाइड लॉन्चिंग दिसंबर 2016 को हुई। इसका हेडक्वार्टर यूएस में वॉशिंगटन के सिएटल में है, जहां इसके इस वक्त लगभग 18 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। वहीं अमेजॉन Prime video के टॉप कंटेंट में मिर्जापुर, द फैमिली मैन और पताल लोक जैसी webseries शामिल हैं। अमेजॉन Prime video के बाद नंबर आता है disney प्लस हॉटस्टार का। disney प्लस हॉटस्टार इंडिया का OTT platform है, जिसकी शुरुआत फरवरी 2015 में hot star के नाम से हुई। बाद में अप्रैल 2020 में ये प्लेटफॉर्म disney प्लस हॉटस्टार के नाम से जाना गया।
बात करें इसके सब्सक्राइबर की तो उनकी संख्या 30 मिलियन से भी ज्यादा है। वहीं disney प्लस हॉटस्टार के popular content में आईपीएल और आईपीएल के अलावा स्पेशल ऑप्स और आर्या जैसी webseries शामिल हैं। disney प्लस हॉटस्टार के बाद अब जानते हैं mx player के बारे में। mx player, जिसकी शुरुआत मुंबई से 18 जुलाई 2011 में एक वीडियो प्लेयर सॉफ्टवेयर के तौर पर हुई थी, जिसके बाद 2019 में इसे OTT platform बना के लॉन्च किया गया। इस वक्त mx player के करीब 200 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं, जहां mx player के content में क्वीन, समांतर, आश्रम और raktanchal जैसी webseries शामिल हैं। इसके बाद आता है alt balaji, जो इंडिया का वीडियो ऑन डिमांड प्लेटफॉर्म यानी OTT platform है, जो अप्रैल 2017 में लॉन्च हुआ था। मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और एकता कपूर इसकी फाउंडर हैं। इस वक्त alt balaji के लगभग 2.4 मिलियन एक्टिव यूजर्स हैं। वहीं बात करें इस प्लेटफॉर्म के content की, तो इसमें broken but beautiful जैसे content शामिल हैं। alt balaji के बाद जानते हैं sony liv के बारे में। sony liv ये भी इंडिया का ही OTT platform है जो 2013 में लॉन्च हुआ था, जिसे सोनी पिक्चर नेटवर्क ऑन करती है। इस समय sony liv के करीब 7 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, जहां इसका स्पोर्ट्स से रिलेटेड content फेमस है, जिसमें टोक्यो 2020 और क्रिकेट मैचेस शामिल हैं। साथ ही स्कैम 1992 जैसे पॉपुलर webseries भी हैं। sony liv के बाद अब है zee 5। zee 5 एक इंडियन OTT platform जिसकी शुरुआत फरवरी 2018 में मुंबई से हुई। जी इंटरटेनमेंट इंटरप्राइजेज इसका ऑनर है और इस समय zee 5 के करीब 4 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। वहीं रंगबाज इस प्लेटफॉर्म का one of the popular content है। zee 5 के बाद अब आता है इस वीडियो का आखिरी OTT platform जिसका नाम है voot select, जो मार्च 2020 में मुंबई से लॉन्च हुआ इंडिया का OTT platform है, जिसके इस समय लगभग 1 मिलियन एक्टिव सब्सक्राइबर हैं। वहीं बात करें इस प्लेटफॉर्म के टॉप content की, तो उनमें असुर, द गोन गेम और बिग बॉस शामिल हैं। OTT platforms इस चीज़ का बहुत अच्छा उदाहरण है कि किस तरह हम पुरानी चीज़ों को आसानी से छोड़कर आधुनिकता के इस नए दौर में नई चीज़ों को अपना रहे हैं। वैसे कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के कारण OTT platforms का चलन कुछ ज़्यादा हो गया है। जैसा कि हमने वीडियो की शुरुआत में ही कहा था कि किताबें, बातें और मुलाकातें, कि किताबें, बातें और मुलाकातें, इनकी तो बात ही कुछ और है।
लेकिन अब इस जमाने में इंटरनेट मनोरंजन का नया दौर है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करें। अगली बार फिर मिलेंगे JMC capsule में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक देखते रहें JMC Study Hub, लक्ष्य आपका, साथ हमारा।